हेलो फ्रेंज टूड़े वे लर्ण अबार्ट यूनिटी दवेंड एंड दिसथ हवा और सूरज इस कहानी में हवा और सूर अपनी अपनी ताकत के बारे में बता रहे थे और हवा ने सूरज को फिर एक चैलेंज किया क्या आपको पते चैलेंज किया था तो चलिए स्टोरी पढ़ते हैं Wind, Sun, can you see that man walking down the road? Wind, हवा बोली, Sun, सूर्य, can you see that man? क्या तुम देख रहे हो उस आदमी को? Walking down the road, जो की जा रहा है राश्ते पे, I can get his coat of mode मैं उतार सकता हूँ उसकी coat को Quickly than you can फिर तुम अराश से आ जाना मेरे बारी के बार Sun, if my ring, we will see who is stronger हम देखेंगे, सूर्य ने मुश्कुराते हुए कहा कि हम देखेंगे कि कौन ताकतवर है stronger जो कि strong का past tense होता है I will let you try first और इसके लिए मैं तुम्हें पहले करने दूँगा Wind puffing his cheeks and blowing heart हवा ने अपने गालों को पुलाया और बहुत जोड से फूप माजा Man, how strong the wind is today आदमी आदमी बोला कि अरे अचानक इतनी हवा जोड से क्यों चलने लगी It is blowing my coat away यह तो उडा ले जाएगी मेरी coat को I must hold tightly round myself मैं इसे बहुत ही टाइट से अपनी कोड के बटन को बांद लेता हूँ Wind blowing harder हवा और जोड से चलने लगी Man pulling his coat more tightly Man, आदमी और जोड से अपने कोड को टाइट से बांद दिया How cold it is इतनी ठंडी क्यों है आज Wind, Sun, I gave up हवा बोला सूरे मैं हार मानता हूँ I cannot get this coat off मैं नहीं उतार सकता हूँ इसके coat को Sun, now it is my turn अब यह मेरी बार है Let me try वोजे कोशिश करने दे He signs hard, वो चबखने लगा Man, what a funny day अरे, आज क्या मजाकिया दिन है It was so cold and now it is so hot अभी तो बहुत ठंडी थी अब बहुत ही कर्मी होगे Sun, shining harder Sun, और जोर से चमकने लगा और बोला I will make him feel hotter and hotter मैं अंकल को या अनकुस आदमी को इतनी कर्मी दिलाऊंगा कि वो अपनी कोट उतार देगा Man wiping his face I must take off my coat Man अपने चैरे को पोचते हुए अपनी कोट उतार देता है Sun, wind, I have won सूरे ने बोला हवा ने जीत गया Won, जो कि विन का पास्टर्स होता है I have made him take off his coat मैंने इसकी कोट उतरवा दी अब हम देखिंगे इसकी कुछ न्यू वर्ड्स को Road R-O-R-O-A-D Road Code C-O-Co-A-T-Code Q-U-I-Y C-K-L-Y Where? S-T-R-O-Stro N-G-E-R Stronger C-H-E-G E-K-I-H W-O-W-N N-1 Reading is fun What did the wind to get the man coat off? Howa ने आदमी की कोट उतरवाने के लिए क्या किया उसने अपनी ताकत दिखाने के लिए क्या किया The wind pulling his cheeks to get the man coat off Howa ने अपने गालों को फुलाया और बहुत जोर से फूका ताकि आदमी की कोट उतर जाए What did the sun to get the man coat off? और फिर सूने ने अपनी ताकत दिखाने के लिए किया किया Sun signing harder to get the man coat off Sun ने चमकने लगा बहुत जोर से जिस्टे की आदमी को पसीना लगे और वा अपनी कोट उतर दे Who won in the end? आखिर में जीत कौन गया? The sun in the end with one सूर्य आखिर में जीत गया Who said this to warm in sentence को किन किन लोगों ने बोला? I can get this coat off more quickly than you can मैं इसकी कोट पहले उतारूँगा फिर तुम कोशिच करना Your wind ने बोला था I will let you try first मैं तुम्हें पहले करने दूँगा Your sun ने बोला था How cold it is कितनी थंडी है आख Your man ने बोला I give up I cannot get this coat off मैं हार मानता हूँ मैं इसकी कोट नहीं उतार सकता Your wind ने बोला I have won मैं जीत गया Your sun ने बोला Let's think अब सोचिए गीता Price to Slash गीता's new book From her रोहन छीनना चाता है गीता की नई बुक उससे What do you think It is the best thing to do आपको क्या लगता है क्या ये अच्छी चीज है Choice or Answer फिर गीता क्या करे की कीता Run Away with Harbour क्या गीता अपने बुक के साथ दोड़ेगी कीता Fight with Rohan कीता रोहन से Fight करेगी गीता Talks to Rohan गीता रोहन से पहले बात करेगी कीता Crys in a Corner की वक कोने में रोने लगेगी तो आपका सही आंसर गीता Talks to Rohan क्योंकि पाइट और भागना यह सब करना अच्छी आदत नहीं है और जब गीता रोहन से Talks करेगी तो इससे रोहन में मान सकता है ओकी अब आप अपने क्लास में सोचो कि जब आपके साथ ऐसा होगा तो आप क्या करोगे Say aloud अब आपको बोलना है Find a rhyming word from the story for each of these words आपको इस words के rhyming words बताने है जो कि स्टोरी में थे rhyming words उट्स words को कहते है जो कि बोलने में और spelling उनकी सेम होती है लेकिन उनका बस पहला लेटर चेंज होता है तो जैसे बन है बन का साथ न देखिए यू एन है लेकिन सिर्फ बी चेंज हुआ उसके जालावा एस है और देखें बोलने में भी कितना सेम डग रहा है बन सन होड कोल देखें इसका भी बस फर्स लेटरी चेंज हुआ देखें OLD उसमें भी है COLD बोल बोल के लावा हो जाएगा COAT सिर्फ पहला वर्ड चेंज हुआ है F A N फैन से हो जाएगा में देखें इसमें भी पहला वर्ड ही चेंज हुआ A N वही है S U N N Y सनी को जाएगा FUNY देखें बस S हटाया गया है बाखी देखें F U N N Y P O T उसके लावा जाएगा C O T COLD Let's write अब आपको लिखना है Here are some doing words in the story इसमें कुछ doing words है Doing words यानि काम बरे शब्दों को कहते हैं जैसे walking, smiling, blowing, pulling Find three moment doing words in the story that end in ING and then write them here आपको तीर words इस्टोरी में और बोलने है और लिखना है जो की लास्ट में ING से शुरू होते हैं Doing words को समझने का इक और तरीका है Doing words के लास्ट में हमेशा ING रहते देखें Walking में ING Smiling में ING Blowing भी आरो डब्यू ING PULL ING इसमें भी सब में ING ये सारे Doing words है तो और Doing words आजाएंगे जैसे Shining Shining S-H-I-N-G Shining ING आ रहा है फिर Wiping W-I-P-I-N-G फिर ING आ रहा है Walking W-A-L-K-I-N-G Walking LAST में ING आ रहा है Choice the right words From the box Blue And fill in the blank आपको इन शब्दों को जोड के इन सेंटेंस को बनाना है One day the wind and the sun had a competition तूरज और हवा में एक competition हुआ They dash to make a man take off his coat They wanted वो चाते से कि आजमी की कोट उतरवा दे First पहले The wind blew hard हवा जोर से चली The man took His coat tightly round himself फिर आदमी न अपनी कोट को टाइट से बां लिया Then the sun dash shining heart फिर सूरज फेल्ट ओगा फेल्ट Sun फेल्ट shining heart The man hurt and hurt And he started off his coat Look at these pairs of words That opposite meaning आपको इन सारे words का opposite लिखना है जैसे आपको कुछ examples है Heart, cold, weak, small, strong, weak अब आपको इसके opposite words Good, bad, hard Heart का हो जाएगा Soft, tall, short, black and white Crossword fun ये puzzle है जिसे आपको सुझाना है देखिए एक puzzle समझाने का तरीक का होता है जैसे देखिए First number पे एक strong यानि एक tall man की picture है दो देखिए M, A, N, man हो गया अब second number पे एक coat की picture है Second number यहाँ से start है तम लोग यहाँ से start करेंगे कहीं और से नहीं स्टार्ट करेंगे C, O, A, T, coat Third number पे एक sun की है तो देखिए Third number यहाँ लिखा है तो लोग यहाँ पे start करेंगे S, U, M अब देखिए पे एक wind की picture है तो लोग लिखेंगे W, I, and the wind Okay Team time Act on the plane, the wind and the sun आपको यह गेम को प्ले करना है Act करना, इसको रोल करना है किसका हवा और सूर्य का In class, अपने class में जैसे एक बच्चा हवा बनेगा दूसरा बच्चा सूर्य बनेगा Make paper mask from the sun and the wind Using color chart paper आपको दो मास्क बनाने है एक सूरज का और एक हवा का वेट कलरफूल यानि colorful chart paper से और कलर करके Everybody can take turn to be the wind The sun or the wind सारे बच्चों Turn by turn यानि 12 बाली हवा बनेगे, सूरज बनेगे और मैंड बनेगे, अब देखिए Now write two sentence about one of the mask किसी एक मास्क में आपको two sentence लिखना है तो देखिए I play a role of a wind मैंने रोल किया जैसे मैंने आपको बताया कि आपको the wind and the sun इसको प्रे करना है तो मैंने हवा का रोल लिया मैंने हवा बनी हूँ यानि So I make a beautiful chart paper of a wind using colors तो मैंने एक सुन्दर सा चार्ट पेपर पे हवा की फोटो बनाई है using colors यानि colors से Let's read and answer आप आपको पड़ केस का answer देना है A big wind is blowing Look the leaves are flying हवा बहुत तेज से चल देए देखो पत्या उड रही है The wind can blow tree down हवा ने तो पेड़ो को गिरा दिया It can blow house down और उसने तो घर को भी गिरा दिया My house is old मेरा घर पुराना है Will it come down क्या यह नीचे आ सकता है आती sentence राइट टेक और वोग यानि जो sentence में सही आपको टेक करना है और जो गलत है आपको ब्लॉक करना है The wind can blow down a house No The wind can blow down a field No फिर तो खुदी नीचे रहती है The wind can blow down a child Yes The wind can blow down a tree Yes The wind can blow down a river No Okay friends अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले Bye Bye